राजवीर नासिक से मुंबई फैमिली टूर पर गया था। वो कार ड्राइव कर रहा था और उसकी छोटी बहन रिया उसके बगल में बैठी थी। उसके मम्मी और पापा बैक सीट पर थे। राजवीर, मुंबई में तो हम कब के आ चुके हैं, तुम बताओगे भी कि हम कहाँ रुकने वाले हैं? हाँ भैया, वैसे भी मुझे बहुत जोरों की भूख भी लग रही है।
अरे अरे, अगर बता दिया तो सरप्राइज का मजा नहीं रहेगा।
कुछ देर ड्राइव करने के बाद उनकी कार एक आलीशान होटल के सामने आ रुकी। ओह my God, ये तो कितना बड़ा होटल है।
होटल ताज पैलेस, ये था मेरा सरप्राइज।
भैया, you too too sweet, I love you. ये चारों होटल के अंदर पहुंचे। रिसेप्शन पर एक लड़की बैठी थी और मैनेजर भी वहीं खड़ा था। Welcome to hotel Taj Palace, how may I help you?
हमें एक फैमिली रूम चाहिए जहां हम आज रात अच्छे से रुक सके। जी क्यों नहीं, मिल जाएगा।
रिसेप्शनिस्ट ने राजवीर को एक चाबी दी। वो चारों अब अपने लगेज के साथ एक कमरे में पहुंचे जिसमें चार बेड लगे हुए थे। वाह भैया, आप सच में बहुत अच्छे हो। मेरा तो मन इस होटल में घूमने को कर रहा है। क्या मैं घूम के आऊं?
नहीं नहीं, तुम अकेली नहीं जा सकती, मैं तुम्हें घुमा कर लाता हूँ।
अपने पेरेंट्स को कमरे में छोड़कर राजवीर और रिया कमरे से निकले। ये होटल तो किसी महल के जैसा है भैया।
तभी तो मैंने सोचा कि जब तक हम मुंबई घूमेंगे इसी में रहेंगे।
तभी राजवीर को अपने से कुछ ही दूरी पर एक लड़की नजर आई, जिसकी खूबसूरती देखकर राजवीर को हैरानी भी हो रही थी और अजीब भी लग रहा था कि वो दुल्हन के कपड़े में क्यों है।
अरे रिया, तुम जरा अम्मी अब्बू के पास जाओ, मैं अभी आता हूँ।
लड़की देखकर मुझे भगाने लगे ना आप।
ए स्टूपिड, चुपचाप जाओ यहाँ से, मैं अभी आ रहा हूँ।
ठीक है, ये कहकर रिया वहां से चली गई और अब राजवीर उस लड़की की ओर बढ़ गया।
एक्सक्यूज मी, मेरा नाम राजवीर है और आप?
मेरा नाम सुमित्रा है।
क्या इस होटल में आपकी निकाह हो रही है?
नहीं तो मैं भी आप ही की तरह इस होटल में ठहरी हूँ।
<laughs>
क्या हुआ, ऐसे क्यों हंस रहे हैं?
I am sorry but आप इस तरह दुल्हन बनकर यहाँ रह रही है, ये बहुत अजीब लग रहा है।
कोई बात नहीं, अगर मैं किसी शॉर्ट ड्रेस में होती तो शायद आपको कुछ अजीब नहीं लगता, है ना?
हाँ, नहीं लगता। वैसे आप यहाँ अकेली ठहर रही हैं या कोई और भी साथ है?
हाँ, मेरे साथ मेरे पेरेंट्स हैं ना, आप उनसे मिलना चाहेंगे?
ये तो बहुत फास्ट है यार। चलो कोई नहीं, देखते हैं। क्यों नहीं, जब आप कह रही है तो मिल लेते हैं।
आइए हमारे साथ। वो लड़की राजवीर को एक कमरे में ले गई।
अरे ये रूम तो हमारे वाले से भी ज़्यादा बड़ा है, लेकिन आपकी फैमिली कहाँ है?
एक दुल्हन को फैमिली की नहीं बल्कि एक दूल्हे की जरूरत होती है। ये कहते हुए उसने राजवीर के सीने पर उंगली रखी और उसे बेड पर गिरा दिया। वो धीरे धीरे अपने चेहरे को उसके चेहरे के करीब ले जा रही थी। उसकी मुस्कान से राजवीर भी थोड़ा बहक गया था कि तभी राजवीर की नजर साइड में लगे ड्रेसिंग टेबल के मिरर पर पड़ी। उसने पाया कि उस आईने में दुल्हन तो नजर ही नहीं आ रही थी। तभी उस दुल्हन की शक्ल बहुत भयानक हो गई। राजवीर ने उसे धक्का दिया और फौरन वहां से निकला। लेकिन ये क्या, वो दरवाजे से बाहर निकलने के बावजूद उसी कमरे में पहुंच गया। राजवीर, मेरे जैसी खूबसूरत दुल्हन को भला कौन ऐसे छोड़कर जाता है? आओ आओ मेरे पास। राजवीर अब फिर से दरवाजे से बाहर निकला और दो तीन बार इसी तरह करने पर वो कॉरिडोर में आ गया और खुद को कॉरिडोर में पाकर उसने सुकून की सांस ली। उसी वक्त एक रूम सर्विस बॉय वहां से गुजर रहा था।
अरे सर, आप इतने डरे हुए क्यों लग रहे हैं? इस कमरे में एक चुड़ैल है, वो मुझे मारने वाली थी। क्या? <laughs> पिछले छह महीने से यहाँ पर काम कर रहा हूँ सर, यहाँ पर कोई चुड़ैल वुड़ैल नहीं है।
तभी वही दुल्हन बिजली की रफ्तार से वहां आई और उसने उस सर्विस बॉय की गर्दन पकड़ ली। क्या कहा? यहाँ कोई नहीं है? उस सर्विस बॉय की आंखें फटी की फटी रह गईं। राजवीर वहां से बहुत तेज भागा और पीछे मुड़कर देखना नहीं चाहता था। तभी पीछे से कोई आवाज बड़ी तेजी से आई और उसके कदमों में आ गिरी। राजवीर ने नीचे देखा तो उसका दिल दहल उठा। वो उसी सर्विस बॉय की कटी हुई गर्दन थी। राजवीर अब भागकर अपने कमरे में पहुंचा। उसने दरवाजा अंदर से बंद किया और लंबी लंबी सांसें लेने लगा। राजवीर बेटा, क्या हुआ तुमको?
अम्मी, अब्बू, जल्दी से यहाँ से निकलो, ये होटल हॉन्टेड है। मैंने अभी यहाँ पर एक चुड़ैल को देखा है, उसने यहाँ के सर्विस बॉय को भी मार दिया।
राम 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 राम, चलो जल्दी यहाँ से निकलते हैं।
वो चारों अब अपना लगेज छोड़ छाड़ कर जैसे तैसे वहां से निकल गए। इन्होंने रिसेप्शन पर रुकना भी ठीक नहीं समझा और मेन डोर पर गए तो वो बंद था।
ये ये दरवाजा क्यों बंद है? सर आप लोग अभी आए हैं और आपने अभी चेकआउट भी नहीं किया है सर, फिर आप ऐसे कहाँ भाग रहे हैं? इस होटल में एक चुड़ैल है, हमें यहाँ रुककर अपनी मौत का इंतजार नहीं करना। अरे आप ये कैसी बातें कर रहे हैं सर?
तभी अचानक से पूरे होटल की लाइट फ्लिक करने लगी और वही दुल्हन चुड़ैल इन्हें सामने नजर आती है। उसे देखकर मैनेजर और रिसेप्शनिस्ट दोनों के भी होश उड़ गए। क्यों मैनेजर, मुझे सामने देखकर कैसा लग रहा है? अब ये दोनों भी चीखते चिल्लाते दरवाजे की ओर भागे और इस बार चाबी लगाने के बावजूद भी डोर नहीं खुला और वो बस दरवाजे को खोलने के लिए जोर लगाते रहे। आज ये दरवाजा तुम दोनों के मरने के बाद ही खुलेगा।
नहीं।
वो दोनों अब वापस कॉरिडोर की ओर भागने लगे और वो दुल्हन चुड़ैल भी उनके पीछे हो ली। वो इनको पकड़ने ही वाली थी कि तभी ये दोनों एक कमरे में घुस गए जहां पर एक मंदिर बना हुआ था। दुल्हन चुड़ैल उस कमरे में नहीं जा पाई। बाहर आओ दोनों, कब तक अंदर छुपे रहोगे? मैं तुमको नहीं छोड़ने वाली। राजवीर और उसका परिवार पूरी तरह से डर गए थे। वो चुड़ैल अब वापस उनके पास आई। तुम लोग उन दोनों को बाहर लेकर आओ, वरना मैं तुम में से किसी को नहीं छोड़ूंगी।
सुमित्रा, हमने आखिर तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तुम यहाँ कब से हो और क्यों हो? हमें तो कुछ भी पता नहीं। तुम हमें यहाँ से जाने दो प्लीज।
मैं तुम्हें यहां से जाने दूंगी, लेकिन अब तुम लोग नहीं जा सकते। मेरे पास सिर्फ रात तक का ही वक्त है। अगर वो दोनों बाहर नहीं आए तो सुबह होने पर मैं उन्हें नहीं मार पाऊंगी।
लेकिन ऐसा क्या है जो तुम उन दोनों को मारने के लिए इतनी बेताब हो?
अब उस दुल्हन चुड़ैल ने अपनी कहानी बतानी शुरू की। पिछले महीने वो अपने पति के साथ उस होटल में गई थी। नरेश, हमने भागकर शादी तो कर ली और यहाँ रुक भी गए, मगर सुबह होने पर तुम मुझे कहाँ लेकर जाने वाले हो?
अरे बस आज रात हमें यहाँ रुकना है, उसके बाद हम दिल्ली जाएंगे और वहाँ हम अच्छा सा फ्लैट लेकर आराम से रहेंगे।
वो उसके कहने पर ही अपने घर के सारे गहने और पैसे लेकर भाग आई थी। वो उसके साथ अपनी एक नई जिंदगी शुरू करना चाहती थी, लेकिन देर रात उसके साथ वो हुआ जिसका उसे अंदाजा भी नहीं था।
जॉन, अब तुमने मेरे इतनी दौलत का इंतजाम कर दिया है तो मैं पूरी जिंदगी आराम से ऐश करके गुजार सकता हूँ।
ये तुम क्या कह रहे हो नरेश?
अब मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है।
उसने मेरे पेट में चाकू मारकर मुझे खत्म कर दिया। ये रिसेप्शनिस्ट और मैनेजर को ये बात पता चली तो इन्होंने इस बात को छुपाने के लिए नरेश से पैसे ले लिए, मेरी लाश को ठिकाने लगा दिया और मेरी रूह तभी से यहां भटक रही थी। लेकिन मुझ में शक्तियां नहीं थीं। लेकिन आज अमावस्या की रात है, इसीलिए मुझ में काली शक्ति आ गई है।
तुम्हारे साथ बहुत गलत हुआ है, लेकिन हमें प्लीज यहाँ से जाने दो। हम तुम्हारी मदद नहीं कर सकते।
अगर तुम मेरी मदद नहीं करना चाहते तो ये लो। उसने रिया को पकड़ा। रिया बेटा, उन दोनों को बाहर निकालो, वरना मैं इसे अभी खत्म कर दूंगी।
नहीं, मैं अभी उनको लेकर आता हूँ। आप लोग जल्दी यहाँ से चलिए, वो फिलहाल यहाँ नहीं है। ये क्या कह रहे हो तुम? वो अब कहीं नहीं जाने वाली। अगर वो नहीं गई होती तो क्या अब तक मुझे जिंदा छोड़ा होता उसने?
ये सुनकर मैनेजर और रिसेप्शनिस्ट दोनों ही उन दोनों के साथ उस कमरे से बाहर निकल आए और जैसे ही ये हॉल में पहुंचे तो दुल्हन चुड़ैल इनके सामने आ गई।
ये क्या, तुम लोगों ने हमें धोखा दिया। हमें जाने दो, हमने तुम्हारा काम कर दिया है।
दुल्हन चुड़ैल ने उनकी ओर देखा, तभी दरवाजा अपने आप खुल गया। तभी इनकी कार की बोनेट पर मैनेजर के बिना सर वाली लाश आकर गिरी। उस लाश को इतना करीब से देखकर रिया बेहद डर गई। इन सभी के दिल बुरी तरह से दहल चुके थे। रास्ते में कितने भी होटल आए, लेकिन अब इनकी हिम्मत कहीं रुकने की नहीं थी। अपने घर पर आकर इन लोगों ने चैन की सांस ली। एक दूसरे को महफूज अपने घर में पाकर इन्हें थोड़ी राहत मिली, लेकिन ये रात इन्हें हमेशा याद रहेगी।